गूगल ने यूजर्स को कर इस बात की जानकारी दी है और इनी मेल से पता चला है कि आने वाले 27 सितंबर से कुछ आप इन स्मार्ट फोन्स में सपोर्ट नहीं करेंगा साथी गूगल ने कहा है कि सितंबर के बाद भी अगर यूजर्स इन गूगल एप्स को यूजर्स करना चाते हैं तो उन्हें कम से कम एंडरॉइट 3.0 हनी कौम में अपडेट करना होगा और ये फोन में एप लेवल साइन पर असर भी डालेगा लेकि यूजर्स को अपने फोन के ब्राउजर के जरिए जीमेल गूगल सर्च गूगल ट्राइब यूट्यूब में साइन इन करने के लिए केपेबल होना होगा वही रिपोर्ट के मताबग बता दें कि गूगल अपने यूजर्स के सेक्योर्टी के लिए ही कतम उठाने जा रहा है हाला कि रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि ऐसे यूजर्स की संख्या बहुत कम हैं जो इससे एफेक्ट होंगे क्योंकि बहुत कम यूजर्स इतने पुराना एंड्रोइड वर्जिन का इस्तिम्हाल करते हैं साथी गूगल के मताबग आने वाले 27 सितंबर से अगर कोई यूजर एंड्रोइड वर्जिन 2.3.7 और उससे कम पर चलने वाले फोन पर किसी गूगल अप में साइन इन करेगा तो स्क्रीन पर यूजर नेम या पास्वोर्ड एरोर लिखा आएगा कोरोना महमारी की तीसरी लहर को लेका हर तरह स्ट्रेंशे का महौल है देश की वरिष्ट विग्यानेक और माइक्रो बायलोजेज गगन दीब कंग का कहना है कि अगर मौझूद आखालत नहीं बद्दे या नहीं सुद्रे तो कोरोना महमारी की तीसरी लहर पहाड़ी की चोटी की तरह हो सकती है जो दूसरी लहर के में चोटी के कोने जैसी थी बताने गगन दीब कंग ने सपश्च किया है साथी केरल में संक्रमन के बढ़ते मामलों को लेकर उन्होंने कहा कि केरल की आलोचना करना गलत है शोशल मीडिया पा केरल को कोसा जा रहा है हकीकत तो ये है कि ठीका करन की कम दर और स्थानी स्थर पबढ़ती जाने वाली लापरवाही की वज़ा से वाइरस फिर से पनफ रहा है उन्होंने कहा कि केरल में संक्रमंट की दर बक्रे ईद से पहले भी बढ़ रही थी और इससे सबक लेते हुए दूसरे राज्ये साफधानी बढ़ते हैं नहीं तो वाइरस किसी को भी नहीं बख्षेगा तो कोरोना की तीसरी लहर कोले का लगतार चुतावनी जारी की जा रही है विज्ञानिक बायलोजिस्ट की तरफ से गगंदीप कंग की तरफ से ये कहा गया है कि अगर लापरवाही बढ़ती गई तो हालात खराब हो सकते हैं और हो सकता है आने वाले समय में कोरोना की तीसरी दिल्ली में 9 साल की बच्ची के साथ हुए हीवानियत के बाद खत्या के मामले में मुख्य मंतरी अरविन केश्योusion ने दोश्यों के लिए फासिकी मांग की है अर्विन केजिवाल ने चुईट कर कहा है कि दिली में कानून विवस्ता के स्थिती बहुत ही खराब है जिसे जल सुधाने जाने की जरूरत है अर्विन केजिवाल कल पीड़ित परिवार से मिलने उनके घर भी जाने वाले हैं बता दे कि बच्ची के माता पिता ने दोश्यों की मौत की सज़ा देने की मांग की है उलिस ने जानकारी दी है कि दलित बच्ची की संदिक परिस्तितियों में मौत हुई है वहीं बच्ची के माता-पिता का कहना है कि उसके साथ दुशकर्म हुआ और उसके बाद नांगल गाउं के पुजारी ने जबरन उसका अंतिम संसकार भी करा दिया दोशियों को फासी की सजा की मांग करते हुए बच्ची के माता-पिता ने पुराना नांगल इलाके में धरना भी दिया साथी बच्ची की मा का आरोप है कि घटना के वक्त उनकी बेटी श्रमचान से पानी लेने कई थी और पुजारी ने हमारी मर्जी के बगैर हमारी बेटी का अंतिम संसकार करा दिया और हमें बताया भी नहीं गया और उसे करंच लगा था ये जानकारी हमें दी गई है तो बतादे दिल्ली की ये पूरी घटना है जहां पर एक बच्ची की मौत हो गई है बच्ची के माता-पिता मांग कर रहे हैं कि दोश्यों को जल से जल सजा होनी चाहिए और साथ ही कहा जा रहा है बच्ची के माता-पिता की तरफ से कि हमारी बच्ची के साथ दुश्टकॉम की घटना हुई और उसकी बाद उसकी खत्या करके उसे फेक दिया गया तो बता दें बच्ची के साथ और हैवानियत पर मुख्य मंत्री केजरी वाल का बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि दोश्यों को फासी हो और दिल्ली में कानून विवस्था पूरी तरह से खराब हो चुकी है और आज बता दें मुख्य मंत्री अर्विंद केजरी वाल बच्ची के घर भी जाएंगे उसके मातापिता से मिलेंगे मुलाकात करेंगे बच्ची के घर जाकर उसके मातापिता से केंद्रे विद्यालों में अब सांसदों के दस कोटे के अलावा किसी नेता या मंत्री के सिफारिश पर बच्चों के अडमिशन नहीं हो पाएंगे जिहां केंद्रे विद्यालों में सिफ्च्चा मंत्राले का कोटा खतम करने का फैसला कर लिया है और अब सिर्फ सांसदों के पास ही अपने शेत्र में दस एडमिशन कराने का अधिकार बचा है ऐसले में अब केंद्र स्थाकार ने केंद्र विद्यालों में एड्मिशन में सांसदों के अलावा बाकी सब कोटा खतम करने का फैसला कर लिया है यानि कि अब केंद्र शिक्षा मंतरी के पास भी बतार सांसद ही दस कोटा बचेगा और उनके मंतराले को मिली भारी भरकम कोटा छीन लिया गया है इस वैसले की जानकारी सांसदों को दी जा रही है ताकि वो दस बच्चों के अलावा और किसी एड्मिशन के लिए शिक्षा मंतराले में सिपारिश ना भीजे साथी लोकसभा के संसद अपने लोकसभा शेतर में आने वाले केंदरे विद्यालों में अधिक्तम दस बच्चों के अड्मिशन के सिपारिश कर सकते हैं जो किसी नेता या सांसत के जरीये मंत्राले तक आती थी वैसे ही ये साड़े चार सो किलिमिट कभी रही ही नहीं और हर सत्र में से कहीं ज्यादा एडमिशन मंत्राले की सिपारिश पर केंद्रे विद्यालों में कराई जाते थे वहीं साल 2018 में उनने से आठ हजार से ज्यादा एडमिशन मंत्राले के सिपारिश पर किये गए और इन सिपारिशों में ज्यादा तर गरीब और जरुरतमन बच्चे ही शामिल होते थे जिनका केंद्रे मंत्राल विद्याले में एडमिशन के लिए सानिय नेता या सांसत मंत्रा में सिपारिश किया करते थे अब ये कोटा नहीं रहेगा मद्यप्रदेश में भारी बारिश के बाद सबसे ज्यादा हालात गौालियर चंबल में खराब हुए हैं लगाता हो रही बारिश से गौालियर शिवपुरी शियोपुर दतिया भिंड जिले में नदियों के उफान पर आने से हालात बिगड़ चुके हैं गौालियर चंबल संभाग में एक के बाद एक गाउं की बार की जद में आते जा रहे हैं और ऐसे में लोग अपनी जान बचाने के लिए हवश्रक समान के साथ अपना घर बाद छोड़ कर सुरक्षिस्तान पर पहुँच रहे हैं ऐसे में मुख्य मंतरे शिवरा सिंग चौहान भी स्ट्रेट सिचुएशन रूम से बार का जाइसर ले रहे हैं जबकि सीम ने प्रधान मंतरी दरेंद मूदी को भी बार की स्ट्रेटी से अफगत करा दिया है और साथी मुख्य मंतरे शिवरा सिंग चौहान ने प्रधान मंतरी दरेंद मूदी को भी अफगत कराया है और सीम ने फून पर धानवंती मूदी को जानकारी दी है कि प्रदेश के गौाले चंबल शेत्र में लगातार खुरही बारिस से विकट इस्सिती बनी हुई है सीम ने प्रदेश में चल रहे रेस्क्यू आपरेशन के संबंद में भी जानकारी दी और बार गस्त शेत्रों में सेना की मदद के लिए भी चर्चा की है साथी सीम ने बताया कि पीम मूदी ने प्रदेश सरकार से हर संबव मदद का भरूसा दिलाया है राजिसान में मंतरी मंदल में संभावित फिरवदल से पहले खरग्याना कांग्रेस भी प्रमुक पुमारी शेलजा की रविवार को मुख्य मंतरी अशोग घैलोट से मुलाकात के बाद मंगलवा को करनाटर कॉंग्रेस के अध्याग्श डिके शिफ कुमार ने भी यहां मुख्य मंतरी से मुलाकात कर चर्चा की है बता दे एक के बाद एक हो रही इन मुलाकातों ने घैलोट मंतरी मंजल विस्तार में संभावित अर्चनों की अच्चकलों को लेकर और हवा दे दी है साथी फिर वदल में पूर्व उप मुख्य मंतरी सचिन पालेच के समर्थक विधायत ज्यादा प्रतिने धित्व चाहते हैं ऐसे में पार्टी सूत्रों का कहना है कि कुमार बंगलूरू से आए और मुख्य मंतरी निवास पर मुख्य मंतरी अशोग घैलोट के साथ लगबग एक खंचे तक उनकी बैठक चली जिसमें शिप कुमार का शाम को हवाई मार्क से नई दिल्ली पहुंशने का कारक्रम है और ऐसे में कारक्रम के रुसार वो बुदवार को नई दिल्ली में अखिल भारतिया कॉंग्रस कमेटी के निताओं से मुलाकात करेंगे उमीद है कि ज़रान अपनी इस बैठक के बारे में केंदिर नितरतु को जानकारी भी देंगे साथी रविवार रात कुमारी शेलजा ने बुख्य मंतरी अशुग घेलोट के साथ संचिप्त मुलाकात की थी और बैठक के एज़रे के बारे में कोई भी अधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है लेकिन अनुमान लगाय जा रहा है कि शेलजा और शेफ कुमार दोनों के ने पार्टी के केंदिर नितरतु के संदेशों को पहचानने के लिए जैपुर की यात्रा की है और ऐसे में शेलजा को कॉंग्रेस अध्यक सुन्या गांदी और गहलोट दोनों की करीबी मिम्बाना जाता है बता दें पिशले सारा शोग गहलोट सरकार से बगावत करने वारे पाइलेट गुट के कई विधाय को द्वारा बागी तेवर दिखाय जाने के बाद कॉंग्रेस अलकमान ने समधान के लिए अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी की एक टीम का गछन किया ता लेकिन उनका दावा है कि कोई कई महीनों के बाद भी समधान निकलता हुआ नज़र नहीं आ रहा है वहीं कोरोना को लेकर आप गंभीर नहीं हैं तो साथधान हो जाएगे दरसल खत्रा बच्चों की जान पर है अब मासुमों को बचाने के लिए सरकार की तैयारी चल रही है और ऐसे में दिली एनच एस आरसी के ट्रेन अप बिहार की सभी आशा और एए एनम की विशेश प्रेस्टिक्शन भी देंगे बता दे बिहार के लखबग 90,000 हेल्थ वरकर्स को प्रेंट कर उन्हें हर इस तर से 30 लहर से निपटने की तैयारी में लगाया जाएगा और इसके अलावा इंफ्रेस्ट्रक्चर को भी लेकर तैयारी चल रही है स्वास्ते विभाग का कहना है कि देश में बढ़ रहे मामलों को देखते हुए 30 लहर में बच्चों को बचाने का इंतजाम पहले से ही किया जा रहा है दरसल कोरोना को लेकर जिस तरह से लापरवाही बरती जा रही है वो काफी घातक है बाजारों में कोई शोशल डिस्टेंसिंग नहीं है, मास्क कप्रियोक नहीं किया जा रहा है ये लापरवाही ही खत्रा बन सकती है ऐसे में कोरोना के 30 लहर को रोकने के लिए हर इंसान को जागरुक होना बहुत जरूरी है अगर एक भी व्यक्ति संक्रमित होका लोगों के संपर्थ में आया तो आकड़ा बढ़ता ही जाएगा और ऐसे में हर व्यक्ति को संक्रमित से बचाव और सरकार की तयारियों को देखते हुए गंभीर होने की बहुत ज़्यादा जरूरत है वहीं पटना हाई कोट ने दिवंगत अभी नेता शुषान सिंग राजपूती मौत की जाच सही धंग से कराने की याचिका पर सुनवाई आने वाली 4 सितंबर के लिए टालती है एक लौक शात्र दिवेंद्र ने पता दे कि याचिका पर चीफ जस्टिस संजय करोल और एस कुमार की खंड पीत ने मंगलवाग को सुनवाई की थी और पिशली सुनवाई में कोट ने किसी को नोटिस जारी करने से इंकार कर दिया था साते सास ये भी स्पष्ट किया था कि मामले की सुनवाई लंबित होने के तुरान भी विभाग्य कारवाई पर किसी तरह की रोक नहीं होगी ये आचिका में कहा गया है कि CBI सुचांत के मुंबई के बांदरा एस्टेट फ्लाट में संधे स्पत मौत की जांच कर रही है और यदी पतना हाई कोट CBI की जांच को संटोष जनक नहीं पाती है तो कोट CBI के निदेशक और केंद साकार को निरदेश देगी और ऐसे में जाच कर रहे अधिकारियों को बदल कर वरिया अधिकारियों की नई टीम को इस मामले की जाच का जिम्मा सौपा जाएगा साथी बता दे हाई कोच मामले के स्वेन निकरानी कर रहा है और CBI को समय समय पर कोच में प्रगती रिपोर्ट पेश करने के निर्देश भी दे रहा है ताकि जाच को जल्द ही पूरा कर लिया जाए और दोशियों को सजा मिल सके मुक्तार अंसारे अंबुलेंस मामले में बारबंकी पुलिस को एक बड़ी सा फलता मिली है दरसल लंबे समय से फरार चल रहे 25 पच्छिस हजार के तीन इना में मुक्तार अंसारी के गुर्गों को नगा कोतवाली पुलिस से गिरफतार किया है और साथी ये तीन गुर्गे फिरोज, कुरेशी, शाहिद और सुरेंद शर्मा हैं जो लंबे समय से फरार चल रहे थे साथी इन पर बारबंकी पुलिस ने 25 पच्छिस हजार का इनाम भी घुर्शित कर रहा था और मामले में अब तक बता दे 11 लोगों के गिरफतारी 21 को सामने आया था जहां जाच के बाद 2 अप्रेल 2021 को इस पूरे मामले में मौंग की अस्पता संचालिका डॉक्टर अलका राय पर बारबंकी नगा कोत्वाली में मुकदमा दर्श कुराया गया था यही नहीं बारबंकी पुलिस की टीम ने पंजाब से 5 अप्रेल को इस अ अप्रेल 2021 को थाना कोत्वाली नगर में एक मुकदमा लिखा गया था बना मुक्तार अंसारी और उसके अन्य साथी इसमें अभी तक 8 लोगों की गिरिपतारी हुई है जिसमें अलकाराय, सेसनातराय, राजनात यादो, आनंद यादो, मुहमदस्वे मुझाहिद, सलीमज और अली मुहमद जाफृ इनके गिरिफतारी सुनिस्चित की गई है वारणट भी के आधार पर मुक्तार अनसारी की भी गिरिफतारी सुनिस्चित ही है इसके तीन साथी जो इनामिया थे और फरार थे फिरोज कुरेसी, साहिद और स्रेंच सर्मा ये सभी गाजीपूर के रहने वाले हैं और मुक्तार अंसारी के साथ मिलके उसके गाड़ी चलाना और उसके अपराधिक खडेंत्रों में सामिल रहना इनका कारित था वो भी गृपतार किये गया हैं जब इनसे गहन पूस्ताच हुई तो इन लोगों ने बताया कि ये लोग मुक्तार अंसारी की एंबूलेंस और अन्य गाड़ियां लगातार चलाया करते थे वो कहीं भी गाजीपूर, लकनओ, बादा या रोपर, पंजाब में जहां भी जाता था उसके साथ ये लोग करवाई की जा रही है और इसमें दो इसके अन्य साथी जब फरुप चंदा और अफ्रोज काउप चुन्मू ये अभी बाकी हैं इनामिया अपराधी हैं इनकी भी जल्द से जल्द गृपतारी सुनिश्चित की जाएगी ये अपराधी मिल करके मुक्तार अंसार की गाड़ अगले साल गोने वाले विधान सवच्चुनाव में सभी राश्रीतिक दलों ने अपना दमखम दिकाना शुरू कर दिया है पाटी नई नई रणीतियों के साथ मैदान में उतर रही हैं और एक तरफ जहां बस्पा ने ब्रहमनों को रिचाने के लिए अयुद्या से ब्रहम यात्रा भी निकाली माना चा रहा है कि यूपी वे भ्रहमनों से स्यादा दलित मद्दाताओं को देखते हुए कॉंग्रेस ने उन्हें रिचाने के लिए ये रणीति तयार की है और इसी क्रम में बाराबंकी के जस्मंडा गाउं में भी कॉंग्रेस ने दलित सम्मान दिव इसलिए मनाये जा रहा है क्योंकि तीन अगस्त को डॉक्टर बियार अम्बेटकर ने प्रधान मंत्री पंडित जवाल नहिरू की काबिनेट में कानून मंत्री के रूप में शपत ली थी और ये एक तरह से दलितों को सम्मान देने की बात है कि ये एक तरह से दलित सम्माज को सम्मान देने का काम है क्योंकि उस समय बाबा साहब कॉंग्रेस पार्टी में नहीं थे और उसके बावजूद उनको मंत्री बनाने का प्रस्ताव जवालाल नहिरू जी ने कैबिनेट में रखा था और उसके बाद ही वो 15 अगस्त को कानू समाजबादी पार्टी बीएस पार्टि इसमें प्रणिवाणी के लिए सम्में किया आज क्योंग्रेस पार्टी डिलित सम्में कर रही है तो किस तरह सबने प्रदेश अद्यक्ष राष्ट्य अद्यक्ष प्रभारी जी सब ने एक ही बात कही है कि वोर्ड बैंक के लिए नहीं बलकि समाज में जा करके समाज के लिए काम करने का काम करिए तो समाज में हम लोग मैं तो स्वयम पिछले पांस साल से इस डिपार्टमेंट में हूँ और पांस साल से ही इसी निर्देश पे काम हो रहा है जग a espíriton के मामले होते हैं वहां सब kay確 लोग लगातार पांस सालसे विजा कर और Stories और मेरी से पहले पूरा deposit Л काम जे जा रहा है जगज बार मना रहे हैं ऐसा कोई वोट बैंक की बात ही नहीं आती यह लोग तो अब समाजवादी और भारतियंता पार्टी तो अब चुनाओ आया है तब शुरू किया है हम लोग का काम पांचो साल से चल ला था पिछले चुनाओं के पहले से चल रहा था तो हम लोग समाज में जा जो समाज हमें खुद बुलाएगा नहीं कि आ आप आजाएए आप हमारी समस्या सुनिये हमारी समस्या सुन कर के उसका समधान निकाली हमारी आवाज उठाईए तब तक के हमारा काम चलता रहेगा और उसके बाद तो और कठिन काम हो जाएगा क् column के नजीबबाद की मालरन नदी किनारे मौझूद प्राचीन काली मौता का मंदिर में दिन दहारे चोरों ने मंदिर में दान पात्र से रुपे चोरी कर लिए साथी माता के सबस्CER से चांदी का मुकट भी चोरी कर मंदिर की पुजारी की साइकल चुरा कर रफूचकर हो गया हाला कि मंदर के इर्द गिर्द लगे सीसी टीवी कैमरे में चोड़ी के तस्वीर कैत हो गई है वहीं मंदर के पुजारी की तहरीर पर पुलिस से चोर की तलाश में अब जुच गई है पुलिस से चोरी करकर रफू चकर हो गया फिलाल मंदर के पुजारी ने थाने में तहरीर दे दी है और पुलिस से टीवी कैमरे में कैट चोर की कुंटली खंगालने में अब जुट गई है पुलिस से चोर आया ले गया क्या कहा पुलिस ने करीब दो करोर अथारा लाग की संपत्ति को कुर्क कर दिया है आई एस एक एक सो एक कैनवन गैंग का सरगना मुपतार है और इस गैंग के खिलाफ गाजिपूर पुलिस लगातार कारवाई कर रही है बता दे गाजिपूर के सदक उत्वाली श्यत्र के सेदा बाड़ा सित एक आवासी परिसर कुछ रादी कारी एंपे सिंग के आदेश पर कुर्क किया गया और ये आवास मुपतार अंसारी की पतनी आफसा अंसारी और उसके साले सरजील अंसारी के नाम बताई जा रही है अधिकारी गाजबुर मौद्दे के आदेश के अनुसार, आज गैंक स्ट्रेक्टी धारा 14-1 के अंतरगत, आई एस 191 गैंक के लीडर मुक्तार अंसारी की पत्मी आफसान सारी, व्रसके साले, सजील लजा और अन्वा सजाद का ये जो भवन निर्मान है, जो कि सेद बारा महलने में प्लॉट संक्या 84 और प्लॉट संक्या 85 परस्टेत है, इस भवन निर्मान को आज नारा 14-1 के अंतरगत कुर किया गया है, जो इस भवन निर्मान है, इसका PWD की रिपोर्ट के अनुसार, अनुमानी प्लागत एक करोर 18 रुपए है, और इसको आज पुलिस और प्रसासन दुवारा जब्द कर लिया है, जिनाग 2 अगर्स्त 2021 को जिलादिकारी मौद्यन है, आपसा अंसारी की लखनो इस्तित, गोमती नगर में जो फ्लैट है, उसको भी गैंक्स्ट्राइट के दारा 14 एक के अंदर कर करने के आदिश दे दिया है, वो कारवाई के लिए भी लखनों सीम रवाना की जा रही है, जो लखनों में फ्लैट इस्तित है, उसकी अनुमानी प्लागत लगबग एक करोड रुपिय है, बुलन शेयर में एक यूवक ने महिला से दुशकर्म करने का प्रयास किया, वहीं महिला ने जब इसका विरोध किया, तो यूवक ने महिला पर धार-धार खत्याद से हमला करने की कोशिश की, हमला करने पर महिला गंभी रूप से घायल हो गई, वही महिला के शोर मचवाने पर आसपास के ग्रामीन इखटा हो गए वहीं ग्रामीनों ने आरोपी युवक को पकड़ लिया और इसकी सूचना पोलिस को दे दी जिसके बाद मौके पर पहुंची पोलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया और घायल महिला कोलाज के लिया स्वतार भीज दिया है साथी बता ने पोलिस आरोपी पर कारवाई करने में भी अब चुट गई है हरदोए के मादोगंश को तवाली शेत्र में उस वक्त अफरत अफरी का माहौल बन गया जब मादोगंश की और से बिलग्राम के लिए आ रहे एक ट्रक ने दो बाइक सवा यूग को को जोड़दा टक्कर मार दी जिससे यूग मोटरसाइकल समिट ट्रक के नीचे चले गए वही और जिसका पैट्रोल टंकी पटने से पैट्रोल निकल गया और अचानक ट्रक में आगल गए जिसमें एक यूग की मौके पर ही मौत हो गई साथ ही एक बाइक सवाल यूग कम भी रूप से घाइल हो गया माधोगन चेत में एक ट्रक जो है माधोगन से बिल्ग्राम के तरफा रहा था और दो मोटरसाइकल सवार बिल्ग्राम से माधोगन तरफ जा रहे थे जिसमें मोटरसाइकल सवार और ट्रक में टक्कर हो गई है जिससे मोटरसाइकल में जो जोनों जूद्धे घाय लोगा है एक कि उसमें विर्थ हो गई है और उसके पेट्रोल से ट्रक के पिछले पहिये में आग लग गई है तकाली फाटनर को बुलाया गया है महोंके पहुच रही है और पुलिस अनलसर बिदिका रहे हैं इस बुलिटन फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहे है निवस वर इंडिया झाल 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 गई है और रहे हैं